हेलो फ्रेंज दिशे शुभाम बेक इट विध यू अगेन विधा न्यू वीडियो सो हेलो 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 मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों तो आज मैं आपके लिए ट्रिक लिए आया हूँ यार मेरे को एक बात बताओ अपसर जब आप एडिट करते हैं अपनी फोटो इस जालीम एप से जिसका नाम है पिक्सार्ट तो आपके फोटो के सेंग क्या हालत होता है तब आपका फोटो रहता है एंस अप प्रेडिट करने के बाद हो जाता है एंस टांग मतलब कि आप समझ जी गहांगे पिक्सार्ट हो जाता है फोटो की क्वालिटी पूरी की पूरी उसकी वाट लगा देता है पूरी मतलब एकदम फटेट जाती उसकी फूटो और अब से मैं वीडियो एकदम आराम से बनाओं गयार आप लोग को मतलब पूरा एकदम बढ़िया से समझाओं गा मतलब की उच्छे वगं जल्दी जल्दी जल्सके लेंडि आश्या कमया तो मैं तुम्हों को फिर अब बता देता हूं तो चलियहां लोगा जो फिक साब-कैप्त मैं आपको मॉडल की फोटो दिखाता हूं और में वो मॉडलकी मतलब की डिट्य पथा देता हुए नहां मेरी प्राइवेट फोटो भी है तो देखे फ्रेंट्स यह है मॉडल की फोटो तो यहां पसर मैं आप डीटेल में जाकर आपको दिखा देता हूं तो देखे इसकी रिजॉल्यूशन है 1618 x 1050 तो और इसकी साइज 239 के भी तो आप जानी गहांगे अब मैं आपको पिक्सार्ट में खोड़के दिखा रहे तो देखे फ्रेंट्स यह तो मैं आपको थोड़ा अभी जूंग करके दिखा रहे तो हूं यह तो परना कहा है आपको कि पूल अब मैं जाने जाने के बाद वाल तो ऊप्राइज को करने के बीजल़ नहीं में जाना है और फ्रस्ट डेडियर जो होता है ये वाला यार जिसके फोई फर्वर्डे निपौत है इसको आपको नीचे में तर देना है तो आपको करने के बाद के थोड़ा भी काम खत और फिर इसको एकदम पॉर्णे में जाक एकदम हन्य फाइप फंटे कर देना और एक छोट आसा कर देना एक फ्रेंज तो दीग भी नहीं रहा है अपने लोग का कट देख लिजिए और जाज़ा बड़ा सा कट मत कर देना ऐसे ऐसे करके एकदम छोटा सा कट करना है जो की मतलब एक दम देख लिजिए मैं आपको दिखा देख लिए तो मैंने जून किया और फिछोट आसा कट किया है और फिकाल दीजिए राइट तो अब क्या होगा आपका फोटो ना एक दम बढ़िया क्वालिटी का हो गया जो पहले था वैसी अगर एकदम हो और मैं आपक क्या है देखे पहले को मैं आपको एक बर और दिखा रहेता हूं 239 के भी और इतको मैं डबल टब करके भी आपको दिखाता हूं यह है जूनने सिसकी और अब में पिक्सार की पोल्डर में जाके यही वाली इमेज कटा हुआ तो देखे फ्रेंस यही है अब हम लोग पीर इ दिखाता हूं तो देखे वही है आपका क्वालिटी कुछ नहीं बिगड़ा है तो ऐसे बिगड़ जाते है थी और मैं आपको बचाता हूं जिसमा क्वाल्टी एकडम खराब रहती है तो मैं एक खोड़ो ले आता हूं हां तो देखे फ्रेंस मैंने इमेज सेलक्ट कर दी है आपको समझ नहीं आ रहा हो गई में इसकी क्वालिटी बहुती खराब है तो इसको क्या करना है एक नहीं कि देखे यहां पर सिफ फोटो लेयर करके एक एक एच्डी फोटो एक तम एच्डी फोटो एक तम एच्डी फोटो एक डम जादे एच्डी फोटो जो आपको मतबना बहुती जादा एच्डी है उसको लगा तो देखे फ्रेंस मैंने यह वाली इमेज लेली है यह देखे आपको इसकी क्वालिटी दिखी गई हो कि एक तनी एच्डी है तो इसको आपको करना के दम नीचे में रखना है और आपको कर लेना है फिर से तो देखे इसमें ज्याजा जूम तो नहीं होगा तो देखे कितना पिक्सलेटेड हो रहा है और कट उसके बाद फिर आपको अल्बूम करना है उसके बाद राइक में क्लिक करना है फिर से आपको इखाता है अपने गलरी में जा तो देखे फ्रें तो फ्रेंस मैं आपको पहले इस मतलब की यह त्रीक का मैं आपको यह समझ लिए पहली पहले की मतलब की यह मतलब अईसा टुटनी है यार की मतलब आपका घराब इमेज रहेगा और क्वालिटी एक दम अच्छी हो जाएगे ऐसा नहीं है अगर आप अच्छी क्वालिटी की इमेज डालते हैं और फिक साथ में होता कि यह अच्छी थी लेकिन पीक साथ क्या कर देता है इसको मतलब क्वालिटी को अदम खराब कर देता है ना तो वही बात है कि मतलब क्वालिटी को इसको मेंटेन करने के लिए वैसी क्वालिटी की खराब उसके लिए खराबी आया है और मतलब देखिए जो अच्छा क्वालिटी करेंगा वो अच्छा ही आएगा तो देखिए इसके लिए फिन से इमेज की जो क्वालिटी है फोलिए मेर्टी के लिए 2.1 MB यार कहां 100 KB कहां 2.1 MB तो यह थी ट्रिक